Hello guys, my name is Mohit and welcome back to our channel Bittu Editx. So दोस्तों, जैसा कि आज friendship day है और मेरी तरफ से आप सबको happy friendship day. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप friendship day के लिए एक स्पेशल photo editing कैसे कर सकते हो। सो गाइस, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पहले लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। तो गाइस, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है, तो टाइम वेस्ट के बिना चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको picsart एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। picsart एप्लीकेशन को ओपन कर लेने के बाद गाइस, आपको बैकग्राउंड से सारे बैकग्राउंड एंड पीएनजी को डाउनलोड कर लेना है। आप इस वीडियो को पहले कंप्लीट देख लो, फिर आप जाके सारे बैकग्राउंड पीएनजी को डाउनलोड कर लेना। ओके गाइस, तो सबसे पहले आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है, फिर आपको एडिटर फोटो पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद गाइस, यहाँ पर आपको एक ब्लैक बैकग्राउंड की पीएनजी को ऐड कर देना है। तो गाइस, यहाँ पर मैंने ये ब्लैक बैकग्राउंड इंपोर्ट कर लिया है। अब आपको सिंपली ऐड फोटो पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर अब आपको एक बैलून की पीएनजी को ऐड करना है। तो मैंने इसे ऐड कर लिया है एंड इसे ऐड कर लेने के बाद गाइस, मैं इसे फुल स्क्रीन पर कुछ इस तरह लगाकर टिक कर दूंगा। उसके बाद गाइस, सिंपली आपको टूल पर जाना है, फिर आपको जाना है एडजस्ट के ऊपर एंड थोड़ी सी ब्राइटनेस को आपको यहाँ पर इंक्रीज़ कर देना है। जैसे ही गाइस आप ब्राइटनेस इंक्रीज़ करोगे, आपकी बैकग्राउंड में थोड़ी और लाइट आ जाएगी। ओके, फिर गाइस हम टिक कर लेंगे। टिक कर लेने के बाद गाइस हम ऐड फोटो पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर अब आप अपना फ़ोटो इंपोर्ट करना और अपने फ्रेंड का फ़ोटो इंपोर्ट करना। तो गाइस, यहाँ पर मैं दो फोटो यूज़ कर रहा हूँ जिनका बैकग्राउंड मैंने ऑलरेडी रिमूव करके रखा हुआ है। तो अगर आपको नहीं पता कि किसी भी मॉडल का बैकग्राउंड वन क्लिक में कैसे रिमूव करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे गाइस हम पहले दो फोटो इंपोर्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने गाइस दो फोटो इंपोर्ट कर लिया है कुछ इस तरह एंड एक मैं रख देता हूँ कुछ इस तरह। एंड रखने के बाद गाइस यहाँ पर एक छोटा सा वाटर मार्क आया हुआ है, तो पहले मैं उसे रिमूव कर देता हूँ, जो है फोटो रूम का। तो गाइस जब आप भी अपने मॉडल के बैकग्राउंड को रिमूव करोगे तो आपके फोटो में भी ऐसा वाटर मार्क आया होगा, तो आपको इसी तरह उसे भी रिमूव करना है। आपको सिंपली रबर टूल पर क्लिक करके इसे फोटो रूम के टेक्स्ट को रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली टिक कर लेना है एंड उसके बाद यहाँ पर आप अपने फ़ोटो की जो साइज है वो अच्छे से फिट कर लेना। उसके बाद गाइज आपको सिंपली टिक पर क्लिक कर लेना है एंड टिक पर क्लिक कर लेने के बाद गाइज आपको ऐड पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर अब आपको हैप्पी friendship day की एक टेक्स्ट पीएनजी को ऐड करना है एंड इसे ऐड कर लेने के बाद आपको सिंपली इसे फुल स्क्रीन पर कुछ इस तरह लगा देना है। इसको लगाने के बाद गाइस आपको सिंपली टिक पर क्लिक करना है एंड टिक पर क्लिक कर लेने के बाद अब आपको इफेक्ट पर क्लिक करना है एंड इफेक्ट पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर आपको कौन सा इफेक्ट अप्लाई करना है अभी मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज यहाँ पर आपको I S L one का इफेक्ट अप्लाई कर देना है। तो यहाँ पर मैंने ये इफेक्ट अप्लाई कर दिया है एंड इसके बाद आपको इसकी फेड को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है। तो यहाँ पर मैं जो फेड है वो उन्नीस कर देता हूँ। उसके बाद गाइज आपको सिंपली टिक पर क्लिक कर लेना है एंड टिक पर क्लिक कर लेने के बाद गाइज आपको फिर से एफएक्स पर क्लिक करना है एंड अब आपको फिल्टर को आगे की तरफ स्क्रॉल करना है एंड यहाँ पर अब आपको वन नाइन का एक प्रीसेट है वो अप्लाई कर देना है। इसको अप्लाई कर लेने के बाद गाइस जो आपकी फ़ोटो की फेड है उसे आपको इंक्रीज़ कर देना है और फेड को कर देना है 85। उसके बाद गाइस आपको सिंपली टिक कर लेना है। उसके बाद आपको डाउनलोड पर क्लिक करके अपनी फ़ोटो को डाउनलोड कर लेना है। गाइस अब आपकी फ़ोटो एडिटिंग कंप्लीट हो चुकी है और अब आप इसे अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हो। आई होप आप समझ चुके होंगे कि आप friendship day के लिए फ़ोटो एडिटिंग कैसे कर सकते हो। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लेना। तो गाइस मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग किसी नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।